बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to cooking food secrets. Viewers, आज जो रेसिपी आपसे शेयर करूंगी वो एक इवनिंग टाइम का स्नैक है। नॉर्मली तो हम घरों में पकौड़े बनाते ही रहते हैं। ये पकौड़े हम बनाएंगे थोड़े से डिफरेंट अंदाज़ के साथ, लेकिन इनका जो टेस्ट होगा, जो इनकी अपीयरेंस होगी, वो बहुत ही अट्रैक्टिव भी होगी और टेस्ट बहुत अच्छा भी होगा। आइए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें जिन अज्जा की ज़रूरत है उन पर एक नज़र डालते हैं। वेजिटेबल्स में हमने लेना है यहाँ पर प्याज, जिसे मैंने इस शक्ल में काट लिया है। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज थी, इसे हमने ऑलमोस्ट ये क्यूब्स की शक्ल में हमने इन्हें काट लेना है। इसके बाद तकरीबन 2 मीडियम साइज़ के हमने आलू ले लेने हैं और उन्हें भी हम क्यूब्स की शक्ल में ऐसे काट लेंगे। ना बहुत ज़्यादा मोटे होने चाहिए और ना ही बहुत पतले। 2 टमाटर हम लेंगे मीडियम साइज़ के, सेम इसी तरह से क्यूब्स की शक्ल में उन्हें भी काट लेंगे। 4 से 5 जवे मैंने लिए हैं लहसुन के और उसके अंदर 2 हरी मिर्चें, उन्हें पीस लिया है। इन्हें हमने क्रश किया है, हमने इन्हें फाइनली चॉप भी आप कर सकते हैं, मैंने इसको क्रश किया है। शिमला मिर्च मैंने ली है यहाँ पर 2 टेबलस्पून्स के करीब, ये मैंने फाइनली चॉप कर ली है। ये इन्हेंस करेगी टेस्ट को। अगर आप इसे अवॉइड करना चाहें तो ये टोटली ऑप्शनल है। हरा धनिया हम लेंगे तकरीबन 3 टेबलस्पून्स, 3 to 4 tablespoons, जिन्हें हमने छोटा छोटा काट लिया है। आइए अब इसकी सीजनिंग चेक कर लेते हैं। इन पकौड़ों के लिए हमें सीजनिंग क्या चाहिए होगी देखते हैं। पकौड़े बनाने के लिए हमें जिन वेजिटेबल्स की ज़रूरत थी उनकी डिटेल्स मैं आपसे शेयर कर चुकी हूँ। अब हम इन्हें शिफ्ट करेंगे एक बड़े से बोल के अंदर। सबसे पहले हम प्याज शिफ्ट कर लेंगे, आलू, टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च जिन्हें हमने क्रश करके रख लिया था, शिमला मिर्च बारीक कटी हुई, हरा धनिया। सबसे पहले अब इसकी सीजनिंग कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे नमक हस्ब ज़रूरत या हस्ब ज़ायका। मैंने यहाँ पर तकरीबन 1/4 टेबल स्पून यूज़ किया है नमक। धनिया पाउडर हम इस्तेमाल करेंगे 1 टेबल स्पून। साबुत सफ़ेद ज़ीरा इस्तेमाल करेंगे 1/2 टेबल स्पून।
दड़ी मिर्च इस्तेमाल करेंगे 1 टेबलस्पून, अजवाइन इस्तेमाल करेंगे ½ टीस्पून, साबुत अनारदाना इस्तेमाल करेंगे ½ टेबलस्पून और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सोया सॉस हम शामिल करेंगे इसमें तकरीबन 1 टेबलस्पून। रेड चिली सॉस इस्तेमाल करूंगी इसमें 1 टेबलस्पून, ये ऑप्शनल है, आप चाहें इसको अवॉइड करना तो कर सकते हैं। मिक्स कर लेते हैं और मिक्स करने के बाद हम इसे तकरीबन 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही, और फिर इसके बाद हम इसमें बेसन शामिल करेंगे। अब हम इसमें शामिल करेंगे बेसन। उसे शामिल करने के लिए मैं इस वक्त ले रही हूँ एक स्ट्रेनर। हमने इसे छान के डालना होगा। मैंने इस वक्त इसमें डाला है 2 टेबल स्पून्स के करीब बेसन। पहले ये छान लेते हैं, मिक्स करेंगे। अगर मज़ीद क्वांटिटी की ज़रूरत हुई फिर हम इसमें मज़ीद शामिल करेंगे। मिक्स कर लेते हैं अब इस बेसन को। तकरीबन 2 टेबल स्पून्स मैं मज़ीद इसमें शामिल करने लगी हूँ बेसन। छान लेते हैं इसे भी, मिक्स कर लेते हैं। आपने नोटिस किया होगा कि मैंने अभी तक बेसन शामिल करने के बावजूद थोड़ी सी क्वांटिटी में भी पानी शामिल नहीं किया। ये बैटर तैयार ही ऐसे होगा कि इसमें हम पानी शामिल नहीं करेंगे। हमने सब्जियों की सीजनिंग करने के बाद जब उन्हें रख दिया था 2 मिनट के लिए, उसमें सब्जियों ने खुद इतना पानी छोड़ दिया था जितना हमें रिक्वायर्ड था, इसलिए हम इसमें पानी शामिल नहीं करेंगे। जी व्यूअर्स, मैं आपको बैटर की जो शक्ल है वो दिखाना चाहूँगी इस वक्त। बस आप ये देखेंगे कि हमने इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी रखनी है। ये देखें कि जब हम इसको ऑयल में डालें तो इसके ये जो वेजिटेबल वाले जो हिस्से हैं ये सारे एक दूसरे से अलग ना हो जाएं। अभी ये ना मुकम्मल तौर पे जुड़ ही रहे हैं और ना एक दूसरे से अलग ही हो रहे हैं। बस हमें ऐसा ही बैटर चाहिए। एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें हम ऑयल डालेंगे पकौड़ों को फ्राई करने के लिए।
तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पे हम इसमें बैटर का थोड़ा सा हिस्सा डाल के देखेंगे कि आया तेल प्रॉपर गर्म हो चुका है या नहीं। फिर उसके बाद हम फ्राइंग शुरू करेंगे। थोड़ी देर तेल गर्म होने देते हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब मैंने एक टेबल स्पून की मदद से ये जो बैटर है हमारा, ये हम एक एक पॉइंट पे डालते जाएंगे और इसे थोड़ा सा चम्मच की मदद से फ्लैट कर लेंगे। थोड़ा फासले पे डालते जाएंगे। जी व्यूअर्स, थोड़े थोड़े फासले पे डालते हुए मैंने इसमें तकरीबन जितने डलते थे डाल लिए हैं। हमने जो फ्लेम इस वक्त रखा हुआ है वो मीडियम टू हाई रखा हुआ है। बहुत ज़्यादा ऑयल गर्म नहीं होना चाहिए, ये ना हो जैसे ही आप बैटर डालें तो वो जल जाए, because हमने इनको क्यूब्स की शक्ल में काटा हुआ है वेजिटेबल्स को, तो इन्हें फ्राई होने के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होगा, इसलिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इसे हमने फौरी ही तौर पे नहीं पलटना। जैसे ही ये थोड़े से पकेंगे, ये जो बबल्स ऊपर आ रहे हैं ये थोड़े कम हो जाएंगे। जैसे ही ये कम होंगे हम इन्हें पलटेंगे और पलट के अच्छा सा कलर आने पे हम इन्हें डिश आउट कर लेंगे। जी व्यूअर्स, अब हम इन्हें थोड़ा सा हल्के हाथ से चम्मच की मदद से पलटने की कोशिश करेंगे। हो सकता है ये थोड़े से चिपके हुए हों, अगर ऐसी सूरत हाल हो तो आपने इन्हें बहुत ही सॉफ्ट तरीके से अलग करना है। तकरीबन 3 से 4 मिनट मैंने इन्हें एक साइड से फ्राई किया है। अब हम इन्हें टॉस कर लेते हैं। एहतियात के साथ करेंगे क्योंकि हमने ये रेगुलर पकौड़ों का जो बैटर होता है वैसे तैयार नहीं किया हुआ। बहुत ही कम क्वांटिटी में हमने इसमें बेसन का इस्तेमाल किया है, इसलिए हमने बहुत एहतियात करनी है ताकि ये अपनी जो इनकी शेप है उसे मेंटेन रख सकें। जी व्यूअर्स, जब मैंने पकौड़ों को टॉस किया तो टॉस करने के बाद मैंने जो फ्लेम था उसे मीडियम कर लिया था, मीडियम टू हाई से हटा के, और तकरीबन मुझे यहाँ पर इन्हें फ्राई करते हुए 2 से 3 मिनट गुजर चुके हैं। अब आप देख रहे होंगे कि पकौड़ों के इर्द गिर्द जो बबल हैं उनकी क्वांटिटी बहुत कम हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि ये पक चुके हैं। बस अब हमने इससे ज़्यादा इन्हें फ्राई नहीं करना, इन्हें हम निकालेंगे प्लेट के अंदर।
देख सकते हैं आप, इनकी कुछ ऐसी लुक होगी। ज़बरदस्त क्रिस्पी किस्म के ये पकौड़े होंगे और टेस्ट इनका खाने में ही आपको डिफरेंट महसूस हो जाएगा। निकाल लेते हैं सारे ही पकौड़ों को। रिमेनिंग जो हमारा बैटर है उसे भी वन बाय वन शामिल कर लेते हैं ऑयल के अंदर। फ्लैट करेंगे थोड़ा सा। 1 टेबलस्पून एक ओके किस्म का पैमाना है। एक एवरेज किस्म का जो हमें पकौड़ा चाहिए इस स्टाइल के साथ, उसके लिए ये पैमाना बेस्ट है। ये ना ज़्यादा बड़ा ही होगा और ना ज़्यादा छोटा ही होगा। जी तो व्यूअर्स, हमारे यूनिक स्टाइल इवनिंग स्नैक्स तैयार हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिलीव मी सबको घर में बहुत पसंद आने लगे हैं ये। If you like our recipe, please do like, share, subscribe and press the bell icon for upcoming video notifications. Thanks.